हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों, आपको आज एक पीडीएफ और एक वीडियो भेजी जा रही है मैथ्स की। इसमें आपको क्या करना है, पीडीएफ में आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, उनको आपको सोल्व करना है। बट सोल्व करने से पहले आपको ये वीडियो ध्यान से देखनी है और इसमें जैसे ही ये क्वेश्चंस एक्सप्लेन किए गए हैं उसी के अकॉर्डिंग आप उनको सोल्व करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, जो आपको कॉपी स्कूल से मिली है उसमें उन क्वेश्चंस को आप सोल्व करेंगे। पहले वो क्वेश्चंस आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन करेंगे, आफ्टर then आप उसको सोल्व करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। जो आपके क्वेश्चन है वो आपका ऑल पोस्ट मिड वर्क जो भी कराया है उसी में से है। I hope आप सभी ने घर में प्रैक्टिस भी स्टार्ट कर दी होगी। जैसे कि आपको पता है कि आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं, सो आपको क्या करना है, ये क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं। Let start. Open your book to page number 121। बेटा इसमें देखो कुछ क्वेश्चंस हैं। ये चैप्टर कौन सा है पता होगा आपको, पहले भी मैंने इसकी वीडियो आपको सेंड की है। फ्रैक्शन, फ्रैक्शन इसका फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, colour half one by two of the given shapes, यानी कि इसका मतलब क्या है, जो आपको शेप दी हुई है यहाँ पर देखिए one two three and four, उसके आपको कलर करना है वन हाफ पार्ट में। ठीक है, देख सकते हैं आप पूरी एक शेप के टू पार्ट है, यानी कि एक शेप को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है और आपको वन हाफ पार्ट में शेड करनी है, यानी कि टू पार्ट में से किसी एक पार्ट में आपको शेड करनी है। ओके स्टूडेंट्स, सो जी जैसे इस बुक में शेड हुई है ऐसे ही आपको अगर इसमें से कोई क्वेश्चन आपके उसमें आता है पीडीएफ में तो आप ऐसे ही शेड करेंगे, कलर भी कर सकते हैं। Okay, question number B, colour one third यानी कि one one upon three of the given shape. इसमें आपको क्या करना है, शेप के आप देख सकते हैं थ्री पार्ट हुए हैं। देखिए question number one, three part है और उसमें से आपको किसी भी एक पार्ट में शेड करनी है या फिर कलर करना है। कलर आप लाइट ही करेंगे, डार्क कलर नहीं करेंगे, हल्के हल्के हाथों से उसमें कलर करेंगे, अदरवाइज आप शेड भी कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, वो आपका क्या होगा, वन थर्ड पार्ट होगा, यानी कि थ्री पार्ट में से किसी एक पार्ट में अगर आप शेड करेंगे तो वो पार्ट आपका क्या कहलाएगा, one third part. Okay students, चलिए next, turn your page, page number 122। देखिए बेटा यहाँ पर क्या है, colour the given shapes as per instruction, यानी कि आपको कलर करना है किसके अकॉर्डिंग, जो इसमें शेप के सामने उसके इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, यानी कि जो आपको फ्रैक्शन इसमें दिया हुआ है उसी के अकॉर्डिंग आपको कलर करना है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये है आपका सर्कल। सर्कल के आपको, आ, सर्कल आप देख सकते हैं कितने पार्ट में डिवाइड है, फोर पार्ट में, ठीक है। आपके जो नीचे फोर लिखा हुआ है ना, जो आपको डेनोमि ये है डेनोमिनेटर, ये आपका क्या है फोर, यानी कि आपकी शेप के कितने पार्ट है, टोटल पार्ट is four. जो आपका न्यूमरेटर है वो आपका टू है, यानी कि आपको टू पार्ट में शेड करनी है। ओके स्टूडेंट्स, ऐसे ही आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपकी शेप के कितने पार्ट हैं, फाइव, यानी कि आपकी शेप को फाइव पार्ट में डिवाइड किया गया है। डेनोमिनेटर is five, बताया था ना मैंने लास्ट वीडियो में, डेनोमिनेटर क्या होता है और न्यूमरेटर क्या होता है। जो नीचे वाला पार्ट यानी कि टोटल पार्ट जो होते हैं वो आपका डेनोमिनेटर होता है, जो ऊपर वाला डिजिट होती है वो आपका न्यूमरेटर होता है। इसमें न्यूमरेटर क्या है, थ्री, यानी कि आपको थ्री पार्ट में क्या करना है, शेड या कलर करना है। ओके स्टूडेंट्स, आपके जो नीचे वाली डिजिट होती है वो टोटल पार्ट्स होती है कि आपकी जो शेड है वो कितने पार्ट में डिवाइड की गई है, और जो ऊपर वाले पार्ट होता है यानी कि ऊपर वाली डिजिट होती है उस उतने ही कॉलम्स में आपको शेड करनी होती है। I hope आपको समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थ्री बाय फोर, यानी कि total part is four, denominator is four, so आपका जो शेप है वो कितने पार्ट में डिवाइड है, फोर पार्ट में, और आपको कलर कितने पार्ट में करना है, थ्री पार्ट्स में। आपको ये समझ आ गया ना। ऐसे ही ये वाला क्वेश्चन है, ये सभी क्वेश्चंस ऐसे हैं, ठीक है। नीचे जो लिखी होती है डिजिट वो आपकी टोटल पार्ट होती है, जितने पार्ट में आपकी शेप डिवाइड होती है, जो ऊपर वाली डिजिट होती है उतने पार्ट्स में आपको, उतने कॉलम्स में आपको शेड करनी होती है। Okay students, so next turn your page. Next question है question number D, name the fraction that represents the shaded portion. आपको क्या करना है, नेम देना है शेडेड पोर्शन का, ठीक है। इसमें देखिए आप शेप में ऑलरेडी आपको शेड हुई है, इसमें आपको नेम देना है कि आप इस फ्रैक्शन का क्या नेम देंगे। देखिए बेटा हम क्या करेंगे, ये फ्रैक्शन है, यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर लाइन ड्रॉ है। आप देखेंगे टोटल पार्ट कितने हैं शेप के, थ्री, काउंट कर सकते हैं one two three, so denominator is three. नीचे वाली डिजिट आपकी क्या आएगी, थ्री। आप शेडेड पार्ट देखेंगे, शेडेड पार्ट कौन सा है आपका, ये कितने पार्ट में आपकी शेड हुई है, वन पार्ट में, सो वन आप ऊपर की साइड लिखेंगे। ओके स्टूडेंट्स, ऐसे ही आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, टू एंड थ्री सेम है, देख सकते हैं आप, और ये भी आप सेल्फ करेंगे।
सर्कल है आपका, जो आपका सर्कल है वो आपका एट पार्ट में डिवाइड है। कितने पार्ट हैं इसके, कितने कॉलम्स हैं सर्कल में? एट। सो नीचे वाली डिजिट आपकी एट होगी और जो आपके शेडेड पार्ट है यानी कि कितने कॉलम्स में आपकी शेड हुई है वो है आपके three columns. Okay students, so आपको इसी तरीके से ये ऑल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस तो क्या आपको बस ये क्वेश्चन सोल्व ही करने हैं। अब I hope आपने पहले प्रैक्टिस कर ली होगी, आपको ये वीडियो से समझ कर इसके जो क्वेश्चंस है वो आपको सोल्व करनी है। ओके स्टूडेंट्स, सो नेक्स्ट आपका चैप्टर आता है money. Next chapter is money. Write the amount format the following. आपको क्या करना है, ये जो आपको मनी इसमें आपको दिख रही होगी इसको आपको काउंट करना है, ऐड करना है एंड उसको राइट करना है। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इसमें आपको टू कॉइन्स दिए हुए हैं, एक फिफ्टी पैसे प्लस ट्वेंटी फाइव पैसे। अगर हम फिफ्टी में ट्वेंटी फाइव को ऐड करते हैं then answer is seventy five पैसे। देखिए बेटा ये पैसे हैं, सो पीछे पी लिखा हुआ है ना, सो आप इसको इससे ही रिप्रेजेंट करेंगे, पी जरूर लिखेंगे, इससे आपको पता रहेगा कि ये पैसे हैं या रुपीज़ है, ठीक है। पैसे के लिए पी लिखते हैं, रुपीज़ के लिए आर एस जरूर लिखेंगे, वरना इसके लिए मार्क्स कट जाएंगे आपके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, फर्स्ट कॉइन्स है आपका फिफ्टी पैसे, सेकंड कॉइन्स है आपका ट्वेंटी फाइव पैसे एंड थर्ड कॉइन्स है आपका ट्वेंटी फाइव पैसे। हम तीनों को ऐड करेंगे then answer is hundred पैसे। ये आपके टोटल कितने पैसे होते हैं, हंड्रेड पैसे। और बच्चों आपको पता होगा कि वन रुपये में कितने पैसे होते हैं, हंड्रेड पैसे। हंड्रेड पैसे को हम वन रुपये यानी कि वन आर एस भी लिख सकते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर थ्री इनको ऐड करके लिखना है, जैसे कि मैंने बताया है कि आप पी या आर एस जरूर लिखेंगे। Okay students, so turn your page. Next page is one hundred twenty six. Write the value of the following. आपको क्या करना है, ये जो आपको यहाँ पर मनी दिखाई दे रही है आपको उनकी वैल्यू लिखनी है। देखिए यहाँ पर आपको टू नोट्स हैं, ठीक है। इसमें फर्स्ट नोट है फाइव रुपीज़ का, then second है वन रुपीज़ का, total rupees is six. Okay, ऐसे ही आपको ये, ये भी टोटल करना है, ये भी आपको नोट्स के अकॉर्डिंग टोटल करना है, ठीक है। और ये भी देख सकते हैं, first note is hundred, second भी हंड्रेड, फिर आपका आता है टेन रुपीज़, यानी कि वन हंड्रेड वन हंड्रेड को ऐड किया टू हंड्रेड, टू हंड्रेड में टेन रुपीज़ को ऐड किया टू हंड्रेड टेन रुपीज़। देख सकते हैं हर जगह आर एस लिखा हुआ है, इसका मतलब ये रुपीज़ है। ओके स्टूडेंट्स, ऐसे ही आपको ये ऑल क्वेश्चंस देखने हैं ध्यान से।
और ऐसे ही आपको ये सोल्व करने हैं, आपको मनी को ऐड करना है, काउंट करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका रिंकू बोट। देखिए बेटा ऊपर एक शॉप दी हुई है आपको, उसमें दिखाया गया है कि रिंकू जो है वो क्या खरीदता है, एक टेडी बियर खरीदता है और ये जो है ये स्टिकर जो आपको दिख रहा है वो खरीदते हैं, ठीक है। यानी कि जो आपका टेडी बियर है वो हंड्रेड का और ये एट्टी रुपीज़, टोटल कितने हुए वन हंड्रेड एट्टी। अगर आप किसी शॉप से कोई सामान खरीदने जाते हैं तो मनी को कैसे आपको काउंट करना है इसमें वो बताया गया है। मिक्की बोट, मिक्की क्या खरीदता है, सिक्सटी फाइव रुपीज़ की बॉल खरीदता है एंड आपकी कार जो है वो फिफ्टी रुपीज़ की है। Total money is one hundred fifteen. Okay students, so next next है टीना बोट, ठीक है। ऐसे ये देखिए seventy plus one twenty plus eighteen total करके आता है टू हंड्रेड एट। आपको ऐड करना आता है, आपको ऐड करना है, ठीक है, मनी को ऐड करना है। ऐसे ही आपका क्वेश्चन नंबर फोर है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं बेटा। How much did Ankita save, यहाँ पर दिया गया है कि अंकिता जो है वो कितना सेव करती है, ठीक है। मंडे को सी स्पेंड रुपीज़ टेन, उसने स्पेंड किए कितने, टेन, और उसके पास रुपीज़ कितने थे, फिफ्टीन, तो सेव कितना हुआ, फाइव रुपीज़। ट्यूसडे में she spend rupees five, five rupees उसने क्या किए, स्पेंड मीन्स खर्च कर दिए, ठीक है। उसके पास बचता क्या है, देखिए कितने हैं इसके टोटल मनी, सेवनटीन, सेवनटीन में से फाइव उसने क्या किए, twelve, sorry five five ten, ten और टू होते हैं आपके ट्वेल्व, ट्वेल्व में से उसने फाइव को स्पेंड किया, उसके पास बचते हैं सेवन रुपीज़। फाइव को स्पेंड किया तो सेवन रुपीज़ उसके पास बचते हैं, ठीक है। ट्वेल्व में से आप फाइव को लेस करेंगे then answer is seven. Wednesday में सी स्पेंड रुपीज़ ट्वेंटी, जो आपकी ये अंकिता है वो स्पेंड करती है ट्वेंटी रुपीज़, उसके पास टोटल कितने हैं पहले वो देख लेते हैं, ठीक है। Ten rupees, ten rupees, twenty rupees and five, twenty five rupees. Twenty five rupees में से उसने ट्वेंटी रुपीज़ क्या किए, स्पेंड कर दिए, ठीक है। सो ट्वेंटी फाइव में से हम क्या करेंगे, ट्वेंटी को लेस करेंगे, then five आपका आंसर आता है। ओके स्टूडेंट्स, ऐसे ही आपको ये भी करना है और ये भी और ये भी ऐसे ही आता है, ठीक है। यहाँ पर उसको पॉकेट मनी ही नहीं मिलती है तो सेव क्या करेगी वो, कुछ नहीं। चलिए नेक्स्ट है आपका यहाँ पर आपको एक सम्स के तरीके से ये बताया गया है कि हम कैसे ऐड करते हैं। ऐड द फॉलोइंग, ये पैसे हैं थर्टी फाइव और ट्वेंटी पैसे, दोनों को ऐड करेंगे। फाइव में ज़ीरो को ऐड किया देन आंसर फाइव, थ्री में टू को ऐड किया देन आंसर फाइव। एडिशन आप सभी को आता है, आई होप आप सभी इजीली इसको कर लेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टू है, फाइव में फाइव को ऐड किया यानी कि फाइव फाइव होते हैं आपके टेन, टेन की आप लिखेंगे ज़ीरो, देन आपका जो कैरी है वो नेक्स्ट प्लेस पर जाएगा। सेवन और वन होते हैं आपके एट, और एट और वन नाइन और टू इलेवन। ओके स्टूडेंट्स, ऐसे ही आपको ये भी करना है। ऐड द फॉलोइंग है, आप सभी बच्चे कर लेंगे, आपने पहले भी ऐड किया है, ठीक है। ये सभी क्वेश्चंस आपको सेल्फ कर, ऐसे ही करने हैं ऐड करके। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आता है subtract the following. Question number one है, देखिए ये है नाइन्टी पैसे, सिक्सटी फाइव पैसे, इसमें से इसको लेस करना है, किसमें से, नाइन्टी में से सिक्सटी फाइव को। देखिए ये वंस प्लेस है, ये टेंस प्लेस है। वंस प्लेस पर आपकी ज़ीरो है, ज़ीरो में से फाइव को लेस करेंगे आप नहीं कर पाएंगे, क्यों? क्योंकि ज़ीरो में से फाइव को लेस कर ही नहीं सकते हैं। देन हम क्या करेंगे, नेक्स्ट प्लेस क्या है, टेंस, टेंस प्लेस पर जाएंगे, वहाँ से हम वन टेन लेके आएंगे। जब हम टेन वहाँ से लेके आते हैं तो ज़ीरो में टेन ऐड करेंगे, देन आपकी डिजिट बन जाती है टेन, ठीक है। टेन में से फाइव को लेस करेंगे, then comes is five. Okay students, यहाँ पर आपका बचता है फिर एट। देखिए बेटा यहाँ पर पहले आपका क्या था टेंस प्लेस पर नाइन, नाइन में से वन टेन हमने वंस प्लेस में दे दिया, तो आपका क्या बचेगा, nine tens, sorry eight tens. Eight, eight में से सिक्स को किया less, then comes is two. Okay students, ऐसे ही आपको ये भी सब्ट्रैक्ट करना है। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, ये आपका फाइव हंड्रेड में से आपको लेस करना है टू हंड्रेड फिफ्टी एट। ये देखिए इसमें थ्री प्लेस है, वंस, टेंस एंड हंड्रेड। आपके वंस प्लेस पर क्या है, ज़ीरो, टेंस प्लेस पर भी ज़ीरो एंड हंड्रेड प्लेस पर है आपका फाइव। देखिए वंस प्लेस पर ज़ीरो है तो ज़ीरो में से आप एट को लेस नहीं कर पाएंगे, आप नेक्स्ट प्लेस पर जाते हैं यानी कि टेंस प्लेस पर। टेंस प्लेस पर भी ज़ीरो है, वहाँ से भी आपको कुछ नहीं मिला। फिर आप नेक्स्ट पर जाते हैं, यहाँ पर है आपका फाइव हंड्रेड। फाइव हंड्रेड में से आप वन कैरी लेके आते हैं, यहाँ पर हो जाता है आपका टेन, ठीक है। वन टेन लेते हैं, यहाँ पर टेन हो जाता है, फिर टेन में से वन यहाँ पे लेके आते हैं वन टेन, फिर यहाँ पर आपका टेन हो जाता है, ठीक है। आपने टेन में से लिया ना तो यहाँ पे रह जाता है हमारा नाइन, यहाँ पे टेन, टेन यानी कि वंस प्लेस पर टेन है, टेंस प्लेस पर नाइन। टेंस प्लेस पर नाइन क्यों है? क्योंकि वहाँ पर हमने जब लेके आए तो टेन हो गया था, फिर टेन में से हमने वंस प्लेस को दिया, सो वहाँ पर बचता है आपका नाइन। ओके स्टूडेंट्स, सो अब वंस प्लेस पर आपका टेन है, टेन में से आप एट को लेस करेंगे, देन आपका आता है टू। ऐसे ही आपका फिर आते हैं हम टेंस प्लेस पर। टेंस प्लेस में आपका क्या है, नाइन, टेंस प्लेस पर आपका नाइन है। अब हम क्या करेंगे, नाइन में से फाइव को लेस करेंगे then comes is four. फिर आपका हंड्रेड प्लेस पर आते हैं। हंड्रेड प्लेस पर आपका क्या है? देखिए बेटा, पहले फाइव था ना, फाइव में से हमने वन टेंस दिए थे, सो आपका बचता है फोर। फोर में से टू को लेस करेंगे then comes is two. So इसी तरीके से आपको ये क्वेश्चन सब्ट्रैक्ट के सोल्व करने हैं। Turn your page, page number one hundred thirty one. Answer the following questions. यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उनके आपको आंसर देने हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, how many पैसे इन वन रुपये, यानी कि वन रुपये मैंने आपको बताया था ना, वन रुपये में कितने पैसे होते हैं बेटा? हंड्रेड पैसे। How many five पैसे कॉइन्स इन टू रुपीज़, यानी कि आपको बताना है how many five पैसे कॉइन्स, यानी कि पाँच पैसे, फाइव पैसे के कॉइन्स टू रुपीज़ में कितने होंगे। इसका आंसर आया आपका फोर्टी। क्यों? देखिए बेटा, फाइव पैसे यानी कि आप देखेंगे टू रुपीज़ को आप छोड़ दीजिए, आप देखेंगे वन रुपये, वन रुपये में कितने पैसे होते हैं? हंड्रेड। और आप अगर देखेंगे कि हंड्रेड पैसे में फाइव फाइव पैसे को अगर वो करेंगे, फाइव फाइव पैसे के कॉइन्स आप कलेक्ट करेंगे तो कितने कॉइन्स बैठते हैं? फाइव से आप हंड्रेड को डिवाइड करके देखेंगे, फाइव टू जा टेन, यानी कि आपके बैठते हैं ट्वेंटी कॉइन्स। आपके हंड्रेड पैसे में ट्वेंटी कॉइन्स हुए, यानी कि वन रुपये में। फिर आपका वन रुपये और बचता है, टू रुपये है ना ये, वन रुपये और बचता है, यानी कि हंड्रेड रुपीज़ और बच जाते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी पैसे उसके हुए, ट्वेंटी कॉइन्स उसके हुए, यानी कि वन रुपये के, और ट्वेंटी कॉइन्स टू रुपीज़ के। टू रुपीज़ में यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी कॉइन्स ऐड करके कितने बैठते हैं? Forty coins. नेक्स्ट है आपका question number three, how many ten पैसे कॉइन्स इन टू रुपीज़। अब आपका टेन पैसे का कॉइन्स आ गया। पहले आपका क्या था बेटा? पहले था फाइव रुपीज़ का, फाइव पैसे का कॉइन्स, अब आपका आता है टेन पैसे का कॉइन्स। यानी कि आपको बताना है फाइव, यानी कि टू रुपीज़ में टेन पैसे के कॉइन्स के कितने कॉइन्स बैठते हैं। ठीक है, चलिए टू रुपीज़ का बताना है ना, हम पहले वन रुपीज़ का देखते हैं। यानी कि अगर हम टेन से हंड्रेड को डिवाइड करेंगे तो आपको कितने कॉइन्स बैठते हैं? टेन, टेन टेन के टेन कॉइन्स। अगर आप हंड्रेड को डिवाइड करेंगे तो टेन कॉइन्स बैठते हैं। फिर दूसरा हंड्रेड और यानी कि टू रुपीज़ हैं आपके, तो यानी कि टू हंड्रेड में कितने बैठेंगे? ट्वेंटी कॉइन्स। आप अगर टू हंड्रेड को डिवाइड करेंगे टेन से तो आपके ट्वेंटी कॉइन्स आते हैं। ओके स्टूडेंट्स, ऐसे ही आप अगर टू हंड्रेड को डिवाइड करेंगे फाइव से तो आपके फोर्टी कॉइन्स आते हैं। चलिए next question number four, how many ten पैसे कॉइन्स इन फाइव रुपीज़। अब आपको बता, देखो अभी आपने बताया टू टू रुपीज़, अब आप बताएंगे फाइव रुपीज़ का। पहले तो आप ये देख लीजिए कि फाइव रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं। फाइव रुपीज़ में फाइव हंड्रेड पैसे होते हैं। फाइव रुपीज़ में कितने पैसे? देखो वन रुपये में वन हंड्रेड, फाइव रुपीज़ में फाइव हंड्रेड, यानी कि फाइव हंड्रेड पैसे के कॉइन्स बनाने हैं, टेन टेन पैसे के कॉइन्स, यानी कि टेन से आप फाइव हंड्रेड को डिवाइड करेंगे। टेन फाइव जा फिफ्टी होते हैं ना, टेन फाइव जा फिफ्टी, ठीक है, बट वे क्या है? फाइव हंड्रेड आपके ये आते हैं फिफ्टी कॉइन्स। कितने कॉइन्स आते हैं? फिफ्टी कॉइन्स। अगर आप टेन से फाइव हंड्रेड को डिवाइड करते हैं तो आपका आंसर आता है fifty coins. Question number five, how many twenty paise coins in two rupees. अब आप बताएंगे ट्वेंटी पैसे के कॉइन्स, ठीक है। अब आप ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे टू रुपीज़। पहले हम देखते हैं कि टू रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं, यानी कि टू हंड्रेड, टू रुपीज़ में टू हंड्रेड पैसे होते हैं। टू हंड्रेड को आप टू ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे, then आपका आता है ten. Okay students, question number six, how many twenty five paise coins in five rupees. आपको अब बताना है फाइव रुपीज़ में ट्वेंटी फाइव के कितने कॉइन्स होते हैं। अब हम क्या करेंगे, फाइव रुपीज़ में पहले हम पैसे देखेंगे, यानी कि आपके पैसे होते हैं फाइव हंड्रेड, ठीक है। फाइव रुपीज़ में फाइव हंड्रेड पैसे, आप ट्वेंटी फाइव से इसको डिवाइड करेंगे, आपको ट्वेंटी फाइव का टेबल तो आता नहीं होगा बेटा, ठीक है। आप देखेंगे ट्वेंटी फाइव यानी कि वन हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव के फोर कॉइन्स आते हैं। Twenty five twenty five fifty, twenty five twenty five फिर फिफ्टी, फिफ्टी फिफ्टी वन हंड्रेड, यानी कि वन रुपये में फोर कॉइन्स, टू रुपये में एट कॉइन्स, थ्री रुपये में कितने आएंगे ट्वेल्व कॉइन्स, फिर आपके आते हैं फोर रुपीज़ में कितने आते हैं सिक्सटीन, फाइव में आएंगे आपको कितने आएंगे ट्वेंटी, ठीक है। आप क्या करेंगे इसमें फोर का टेबल करेंगे, ठीक है, फोर का टेबल यानी कि फाइव रुपीज़, फोर को फाइव से आप क्या करेंगे मल्टीपल करेंगे, फोर का टेबल करेंगे, क्योंकि वन हंड्रेड यानी कि वन हंड्रेड पैसे में यानी कि वन रुपये में आपके twenty five twenty five twenty five के फोर कॉइन आते हैं। वन हंड्रेड पैसे में ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव के आपके फोर कॉइन आते हैं वन रुपये में। वन रुपये में आपके फोर कॉइन, टू रुपये में आपके एट कॉइन, थ्री रुपये में आपके ट्वेल्व कॉइन्स, फिर आपके फोर में सिक्सटीन, फाइव में ट्वेंटी कॉइन्स, ठीक है। फोर का टेबल तो आता है ना, तो फोर का टेबल करेंगे, ठीक है, यानी कि फोर फाइव जा twenty, twenty coins. So next chapter is time. आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है आपका टाइम का।
बेटा इस टाइम के चैप्टर में स्टार्टिंग में बहुत सारी चीज़ें दी हुई है, जैसे कि डेज नेम हो गए, मंथ्स नेम हो गए, मंथ्स में कौन से मंथ्स में कितने डेज होते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको याद करनी है और याद रखनी भी है, ठीक है। चलिए उसी से रिलेटेड ये सभी क्वेश्चंस हैं। There are dash days in a week, आपको पता है ना, इन अ वीक यानी कि वीक होता है जो आपका पूरा Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, फिर से संडे, ठीक है। वन वीक हो जाता है आपका, संडे से सैटरडे तक आपका वन वीक होता है। तो डेज कितने हुए? सेवन। वन वीक में कितने डेज होते हैं? Seven days. And यहाँ पर डैश दिया हुआ है मंथ्स इन अ ईयर, यानी कि वन ईयर में कितने मंथ्स होते हैं? Twelve months. सेकंड है आपका dash in the first day of the week, यानी कि आपके वीक का फर्स्ट डे क्या होता है? मंडे होता है, ठीक है, मंडे से आपका वीक स्टार्ट होता है। थर्ड है जून हैज़ डैश डेज। अगर आप स्टार्टिंग के जो चैप्टर में दिए हुए हैं ना वे डेज में कि कौन से मंथ्स में कितने डेज होते हैं, तो आप इजीली इसको कर देंगे। जून में आपके थर्टी डेज होते हैं। A dash year has three hundred sixty six days, यानी कि आपको बताना है कि कौन से ईयर में थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स डेज आते हैं, लीप ईयर में। देखिए बेटा, जो नॉर्मल आपका ईयर होता है, पूछते हैं ऐसे ही कि वन ईयर में कितने डेज होते हैं, तो आप कहेंगे थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव। बट अगर पूछते हैं कि लीप ईयर में कितने डेज होते हैं, then आप बोलेंगे थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स। अच्छा, अगर क्वेश्चन आता है कि अ, मतलब कब आता है लीप ईयर, ठीक है, कितने दिनों बाद आता है, कितने साल बाद आता है, अगर कोई पूछता है तो आप बोलेंगे एवरी फोर्थ ईयर, प्रत्येक चौथे साल आपका लीप ईयर आता है। ओके स्टूडेंट्स, क्वेश्चन पॉइंट आपका फिफ्थ है, the sixth month of the year is dash, यानी कि आपका जो सिक्स्थ मंथ है ईयर का वो कौन सा है? जून, ठीक है। आप फिंगर पे काउंट करके देख सकते हैं, फर्स्ट मंथ जनवरी, फरवरी, ठीक है, इस तरीके से आप करके देखेंगे काउंट, आपका जो सिक्स्थ मंथ है वो आपका जून आएगा। नेक्स्ट है आपका in leap year February has dash days, यानी कि आपको बताना है लीप ईयर में फरवरी में कितने डेज होते हैं, ट्वेंटी नाइन, ठीक है। नॉर्मली आपके कितने डेज होते हैं, ट्वेंटी एट फरवरी में, बट जब लीप ईयर आता है तो आपके फरवरी का वन डे बढ़ जाता है, उसमें ट्वेंटी नाइन डेज होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, पॉइंट है seven dash comes between Tuesday and Thursday, यानी कि ट्यूसडे एंड थर्सडे के बीच में कौन सा डे आता है, वेडनेसडे। कौन सा आता है बेटा, वेडनेसडे, तो आप यहाँ पर वेडनेसडे लिखेंगे। मैच द फॉलोइंग, आपको उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर मैचिंग भी करनी है जो मैंने अभी आपको बताया है। आपको पता होगा कि three hundred sixty five days means one year, ठीक है, और वन डे किससे मैच करेंगे, twenty four hours. One day में क्या होता है, ट्वेंटी फोर आवर्स ही होते हैं, ठीक है। वन वीक में क्या होता है, वन वीक में सेवन डेज होते हैं, ठीक है। वन आवर में, आवर में क्या हो सकता है, मिनट्स होती है ना, हार में होती है मिनट, यानी कि one hour is equal to sixty minutes और मिनट्स में होती है आपकी सेकंड, यानी कि one minute is equal to sixty second. समझ आया ना? देखिए बेटा, ईयर में होते हैं मंथ्स, मंथ्स में होते हैं वीक, वीक में होते हैं डेज, डेज में होते हैं हार्स, हार्स में होते हैं मिनट्स, मिनट्स में होती है सेकंड्स। समझ आया? अगर आपको पूछते हैं ईयर्स तो आप मंथ्स बताएंगे, ठीक है। अगर आपको पूछते हैं मंथ्स, अगर आपको पूछते हैं ईयर्स तो आप क्या बताएंगे? मंथ्स। अगर मंथ्स पूछते हैं तो मंथ्स में क्या आता है? मंथ्स में आते हैं वीक्स, यानी कि कितने वीक्स आते हैं, या फिर आपसे पूछ सकते हैं अगर वन ईयर कहते हैं, वन ईयर में कितने मंथ्स होते हैं? Twelve months. अगर आता है three hundred sixty five days, यानी कि उस क्या बनता है three hundred sixty five, one year बनता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें याद करनी है बेटा आपको। नेक्स्ट है आपका वन मिनट। वन मिनट में मिनट में के अंदर क्या होता है? सेकंड्स होती हैं, so sixty seconds. First month of the year, year का फर्स्ट मंथ कौन सा होता है? जनवरी, सभी को पता है। First one year, one year आप किससे मैच करेंगे? ट्वेल्व मंथ्स, यानी कि ईयर में क्या है, मैंने बोला था ना, अगर ईयर की बात आती है तो आप मंथ्स बताएंगे। One year is equal twelve months. One leap year, अब आप यहाँ पर डेज बताएंगे। लीप ईयर की जहाँ बात आएगी आप डेज बताएंगे, यानी कि three hundred sixty six days. First day of the week Monday. Last month of the year December. Every fourth year is, बताइए एवरी फोर्थ ईयर is क्या आता है? मैंने आपको एक्सप्लेन किया है बीच में। Leap year, every fourth year क्या आता है आपका? लीप ईयर आता है। Seventh month of the year July. Okay students, ये आप मैचिंग देखिए और इसकी प्रैक्टिस आपको अच्छे से करनी है। जो आपको क्वेश्चन उसमें आएंगे वो आपको अच्छे से सॉल्व करने हैं। ये आपका write down the time show by the following clocks. यहाँ पर कुछ आपको क्लॉक्स दी हुई हैं, उनके आपको टाइम आपको बताना है। टाइम देखना सभी को आता होगा, ठीक है। चलिए, जब आपकी जो छोटे वाली, अ, होती है, एक देखिए इसमें क्या है आपके टू हैंड्स हैं, पता है ना, टू हैंड्स है। एक बिग हैंड्स होता है, एक स्मॉल हैंड्स होता है। ये जो आपको नीडल जैसी सुइयां दिख रही है ना दो, इनको बोलते हैं हम small hands and big hands. जो स्मॉल हैंड्स है, जिस डिजिट पर वो होती है, ठीक है, वो और जो हमारा बिग हैंड होता है हम उसको देखते हैं, ठीक है। अगर हमारा बिग हैंड ट्वेल्व पर होता है और दूसरी डिजिट, दूसरी डिजिट पर जो, अ, स्मॉल जो आपका हैंड्स है उसको देखते हैं, यानी कि फाइव पर है और वो ट्वेल्व पर है, यानी कि पूरा पूरा आपका फाइव ओ क्लॉक, ठीक है। यानी कि अगर आपके जो बिग हैंड है वो ट्वेल्व पर है तो आपको क्या करना है, आपका पूरा पूरा टाइम है वो, ठीक है, जिस भी डिजिट पर आपका स्मॉल हैंड है आप वो पर लिखेंगे, यानी कि five dot dot zero zero, ठीक है, यानी कि फाइव ओ क्लॉक।
सेकंड है आपका एट पर है, स्मॉल हैंड आपका कहाँ पर है, एट पर है, तो आपका एट ओ क्लॉक है। फिर आपका है सेवन, स्मॉल हैंड देखना है क्योंकि हमारा जो बिग हैंड है वो तो ट्वेल्व पर ही है, स्मॉल हैंड आपका सेवन पर है तो सेवन ओ क्लॉक। ऐसे ही आपको ये ऑल क्लॉक देखनी है। ओके स्टूडेंट्स, अब आप क्या आते हैं, read and write the time show by the clock. यहाँ पर जो क्लॉक में टाइम दिए हुए हैं वो आपको क्या करना है, शो करना है, लिख के दिखाना है, ठीक है। चलिए, अगर आपके जो बिग हैंड है वो सिक्स पर है तो यहाँ पर आपका हाफ पास्ट होता है, ठीक है, यानी कि आप हाफ को ट्वेल्व से सिक्स तक हाफ को आप पास्ट कर चुके हैं, ठीक है, यानी कि ये आपका आता है half past, half past seven, ठीक है। सेवन थर्टी, उसको क्या बोलते हैं हम, सेवन थर्टी। यहाँ पर आपकी कितनी मिनट बैठती हैं, देखिए ट्वेल्व से यहाँ से हम फाइव का टेबल करेंगे वन पर, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी। फाइव का टेबल आता है इसमें पूरे में, ठीक है। सिक्स पर आपके थर्टी आया, फाइव सिक्स जा थर्टी होते हैं तो आपके ये आते हैं सेवन। स्मॉल हैंड सेवन पर है तो आप क्या लिखेंगे, सेवन थर्टी, इसको हम लिख सकते हैं हाफ पास्ट सेवन। नेक्स्ट है आपका स्मॉल हैंड आपका नाइन पर है और बिग हैंड आपका थ्री पर है, यानी कि आपको क्या लिखना है, ये आपको नाइन फिफ्टीन आप टेबल पढ़ेंगे, स्मॉल हैंड तो नाइन पर है तो आपको नाइन, स्मॉल हैंड जहाँ पर होगा फर्स्ट डिजिट आपको वही लिखनी है नाइन, ठीक है। डॉट डॉट फिफ्टीन यानी कि बिग हैंड आपका कहाँ पर है, थ्री पर, थ्री पे अगर हम फाइव का टेबल पढ़ते हैं, फाइव थ्री जो होते हैं आपके फिफ्टीन, तो ये आपका टाइम होता है नाइन फिफ्टीन। इसको हम बोलते हैं क्वार्टर पास्ट नाइन। इसको क्या बोलते हैं हम, क्वार्टर पास्ट नाइन। यहाँ पर आपका क्वार्टर बैठता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका फिर से वही आता है हाफ पास्ट, because आपका बिग हैंड सिक्स पर है और सिक्स पर आपके थर्टी होते हैं, फाइव के टेबल में सिक्स पर थर्टी आता है तो आपका क्या आएगा सिक्स थर्टी, यानी कि हाफ पास्ट सिक्स। फोर है आपका, दोनों आपके जो हैंड है वो कहाँ पर है, नाइन पर है, तो आप इसको क्या करेंगे, नाइन पर है ना, आप लिखेंगे। देखिए बेटा, मैंने कहा था कि जहाँ पर आपका स्मॉल हैंड होता है आप हर पहली डिजिट वही लिखेंगे बेटा, लेकिन इस कंडीशन में आपको ऐसा नहीं लिखना है, ठीक है। अभी आपके पूरे नाइन नहीं बजे, वो आपको लिखना है सिर्फ हाफ पास्ट तक, ठीक है। हाफ पास्ट तक आपको लिखना है। आप सेवन थर्टी फाइव भी लिख सकते हैं, ठीक है, आप एट सेवन फोर्टी भी लिख सकते हैं, बट यहाँ पर आपके जब नाइन पर दोनों नीडल होती है ना, आपके यहाँ पर एट लिखेंगे, एट फोर्टी फाइव।
कोई भी डिजिट हो, अगर आपका आता है एट पर नीडल है, ठीक है, एट पर नीडल है और नाइन पर है, तो आप लिखेंगे सेवन फोर्टी फाइव, बिकॉज आपका एट जो है वो बजने वाला है, अभी बजा नहीं है, जो टाइम आपका हो जाता है ना पूरा पूरा, ठीक है, आप उसी को ही लिखेंगे फर्स्ट डिजिट। अभी यहाँ पर नाइन पर थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है, जब तक आपकी, आपको जिस, जिस डिजिट पर होती है ना उससे हम एक कम लिखते हैं। यहाँ पर नाइन पर है तो आप एट लिखेंगे, एट पर है तो आप सेवन लिखेंगे, ठीक है। सेवन फोर्टी फाइव या एट फोर्टी फाइव, यहाँ पर आप लिखेंगे एट फोर्टी फाइव और क्वार्टर टू नाइन, यानी कि नाइन के अभी आपके क्वार्टर, वन क्वार्टर आपका बचा हुआ है, ठीक है, क्वार्टर टू नाइन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका वही सिक्स फिफ्टीन है, इसको क्वार्टर पास्ट सिक्स लिखेंगे। ये फिर से आपका आता है फाइव और नाइन पर, ठीक है, यहाँ पर फिर से वही है, फाइव पर है बट आप लिखेंगे four, four forty five, quarter to five, ठीक है, क्वार्टर टू फाइव, फाइव के अभी वन क्वार्टर है, ठीक है, वन क्वार्टर बचा है, उसके बाद आपके फाइव ओ क्लॉक हो जाएंगे। I hope आपको बच्चों समझ आया हो। आपको ऐसे ही देखिए जैसे उसमें अभी एक्सप्लेन किया है ना, उसी के अकॉर्डिंग आप इसमें हैंड्स ड्रॉ करेंगे। सो, ये आपका बुक वर्क था बच्चों। देखिए बेटा यहाँ पर क्या है, आपको एट थर्टी करना है, यानी कि आपका स्मॉल हैंड एट पर, बिग हैंड सिक्स पर, एट थर्टी, ठीक है। ऐसे आपको वन फिफ्टीन करना है, स्मॉल हैंड वन पर और बिग हैंड फिफ्टीन यानी कि थ्री पर। फिफ्टीन कहाँ पर होते हैं, थ्री पर होते हैं। यहाँ पर सिक्स थर्टी यानी कि दोनों नीडल आपके सिक्स पर आएंगे। सिर्फ नाइन पर जाके थोड़ा चेंज होता है क्योंकि वहाँ पर कंफ्यूजन हो जाती है, ठीक है। वो क्या कि टाइम कंप्लीट होने वाला होता है आपका, और ये हो जाता है कि हम एट लिखें या सेवन लिखें, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, आप एक कम करके लिखेंगे, क्वार्टर टू जो आपका कंप्लीट होने वाला था उसका क्वार्टर लिखेंगे, ठीक है। चलिए इसी तरीके से आप इन सभी के हैंड्स देखेंगे, ड्रॉ करेंगे और अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। आफ्टर then आप इसके क्वेश्चंस को अच्छे से सोल्व करेंगे। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन समझ आए हों। अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करनी है, आफ्टर then आपको क्वेश्चंस को सोल्व करना है और अच्छे अच्छे मार्क्स गेन करने हैं। Okay students, thank you and have a nice day.